आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हम इस क्वेश्चन में बोला है कि कोऑर्डिनेट फाइंड आउट करो एक पॉइंट का जो डिवाइड करता है line segment joining the point, यानी कि इस पॉइंट और इस पॉइंट को जो ज्वाइन करते हैं अपन एक लाइन जो बनता है उस लाइन को डिवाइड करेगा, ठीक है, किस रेशियो में, टू इस टू थ्री रेशियो में, उसका हमें कोऑर्डिनेट फाइंड आउट करना है। और सेकंड क्वेश्चन है minus two is two ratio three, ठीक है, यानी कि माइनस टू रेशियो थ्री में डिवाइड करेगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले अपन एक कंसेप्ट सीख लेते हैं, रिकॉल कर लेते हैं कंसेप्ट। वो क्या होता है, मान लो एक लाइन है हमारा, ऐसा कुछ लाइन है, ओके, दो पॉइंट हमें गिवन है, पॉइंट ए पॉइंट बी। इसको अगर कोई पॉइंट मान लो सी है, वो m is to N ratio में डिवाइड करता है, ठीक है। पॉइंट ए का कोऑर्डिनेट अगर x one comma y one comma z one दिया है, point B x two y two और जेड टू दिया है, तो पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट कैसे लिखते हैं अपन? पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट देखो हमारा क्या होता है, पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट हमें फार्मूला अपन पता है सेक्शन फार्मूले से, वो क्या होता है, m into x two plus n into n into, यहाँ पे एन होता है, ठीक है, तो n into x one upon m plus n comma m into y two plus n into y one upon m plus n comma m into z two plus n into z one upon m plus n. ये हमने कंसेप्ट सीख रखा है। अब इसी का यूज करके हमें इसको सॉल्व करना है। देखो एक लाइन मान लो, फर्स्ट क्वेश्चन अपन सॉल्व कर लें, एक लाइन मैंने मान लिया यहाँ पे, ये लाइन रहा, पॉइंट ए का कोऑर्डिनेट मान लो पॉइंट ए हमारा ये रहा और पॉइंट बी हमारा ये रहा, ठीक है, पॉइंट सी मान लो ये रहा, पॉइंट ए का कोऑर्डिनेट हमें देखो गिवन है five four two, five four two, point B का कोऑर्डिनेट देखो गिवन है minus one minus two minus four, minus one minus two sorry plus four, minus four नहीं था प्लस फोर, ठीक है। अब रेशियो में फर्स्ट में two is to three divide कर रहा है, रेशियो जो हमें गिवन है टू इज टू थ्री, तो पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट पूछा है, यानी कि ये टू इज टू थ्री का मतलब क्या है, एम और एन की वैल्यू दे रखी है। पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा देखो, सिमिलरली उसी तरह two into minus one, two into minus one plus क्या हो जाएगा three into five upon two plus three comma फिर क्या हो जाएगा देखो two into minus two plus three into four upon two plus three हो जाएगा comma two into four plus three into two upon two plus three. ये हमारा पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट आ चुका है, सॉल्व कर लो।
माइनस टू और प्लस फिफ्टीन लिखा हुआ है तो ये हो जाएगा प्लस थर्टीन अपॉन नीचे फाइव हो जाएगा, कॉमा, ये देखो माइनस फोर और ये प्लस ट्वेल्व लिखा हुआ है तो ये क्या हो जाएगा एट, ठीक है, अपॉन फाइव, ये देखो एट और प्लस सिक्स लिखा हुआ है, यानी कि फोर्टीन तो फोर्टीन अपॉन फाइव, ये कोऑर्डिनेट हमारा पॉइंट सी का आ चुका है। सिमिलरली सेकेंड क्वेश्चन के लिए अपन एक लाइन यहाँ पे एज्यूम कर लेते हैं फ़र्स्ट, ठीक है, तो ये हमारा लाइन रहा मान लो, फिर से पॉइंट ए और पॉइंट बी को ही एज्यूम करते हैं, पॉइंट ए और पॉइंट बी को, तो पॉइंट ए का कोऑर्डिनेट हमें मालूम ही था, वो क्या था फाइव फोर टू, पॉइंट बी का कोऑर्डिनेट क्या था minus one minus two minus one minus two और फोर था। अवर में क्या बोल रहा है इन्होंने, अवर में बोल रखा है कि minus two is two ratio three, minus two ratio three, तो पॉइंट सी जो है वो माइनस टू रेशियो थ्री में डिवाइड कर रहा है ए बी लाइन को। तो देखो ये माइनस कहने का मतलब होता है क्या, अपन अभी सीखेंगे। सबसे पहले पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट फाइंड आउट कर लेते हैं। पॉइंट सी हमारा क्या हो जाएगा, minus two into minus two into देखो ये minus one plus three into क्या हो जाएगा, थ्री इंटू यहाँ पे लिखो three into five upon minus two plus three comma यहाँ पे minus two into minus two plus three into four upon minus two plus three comma minus two into four plus three into two upon minus two plus three, ये हो जाएगा। तो यहाँ से पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट क्या आ गया, ये लिखा हुआ है प्लस टू और ये फिफ्टीन, तो फिफ्टीन और टू सेवनटीन हो जाएगा और नीचे वन लिखा हुआ है क्योंकि थ्री में से टू जाएगा तो वन हो जाएगा, तो ये वन को अपन नहीं लिखते हैं अभी, तो ये सेवनटीन हो गया कॉमा, ये देखो क्या लिखा हुआ है प्लस फोर और प्लस ट्वेल्व, तो फोर प्लस ट्वेल्व सिक्सटीन और नीचे वन था, ये माइनस एट और ये प्लस सिक्स मतलब माइनस टू हो गया, तो ये पॉइंट सी का कोऑर्डिनेट आ चुका है, ठीक है। देखो ये पॉइंट सी का तो कोऑर्डिनेट हमने लिख लिया, अब ये माइनस जो दिया हुआ था इसका मीनिंग क्या था, तो ये माइनस जो दिया हुआ था इसका मतलब था अगर ये प्लस था जो ऊपर वाले जैसा था प्लस में था टू इस टू थ्री, उसका मतलब था इंटरनली डिवीजन। ये क्या था, इंटरनल डिवीजन, एक तरह का एग्जाम्पल था इंटरनल। जब इंटरनली डिवाइड करेगा तो ये प्लस में होता है दोनों रेशियो, और जब ये एक्सटर्नली डिवाइड करता है तो ये माइनस में रेशियो दिया रहता है एक्सटर्नली, ठीक है। एक्सटर्नली कहने का मतलब क्या है, ये जो हमने सी यहाँ पे एक कॉमन एज्यूम किया था कॉमन टाइप में, ठीक है, इजी समझने के लिए इजीली, वो हमारा कुछ इस टाइप में होने वाला था। देखो मैं यहाँ पे बना देता हूँ, ये रहा पॉइंट ए, पॉइंट ए मान लो यहाँ रहा, पॉइंट बी हमारा ये रहा, और पॉइंट सी हमारा कुछ इधर हो जाता, जो कि एक्सटर्नली डिवाइड करता ए बी को किस रेशियो में, ये देखो हमारा टू रेशियो थ्री में डिवाइड करता, ठीक है। तो ये रेशियो हमारा थ्री हो जाता और ये हमारा टू हो जाता, ऐसा कुछ होता, ठीक है। तो एक्सटर्नल एक्सटर्नल हमारा यहाँ पे डिवीजन हो जाता two is to three ratio में, ओके। वही हमारा माइनस बोला था टू। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।